अगर आप सफल होना चाहते हैं तो शिक्षा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल आपकी लाइफ में प्ले करता है। गुरुओं का हमारी लाइफ में बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल होता है। इनफैक्ट शिक्षक ही वो तो ज़रिया है जो एक देश को, उसके युवाओं को एक नई ऊंचाइयों पे लेके जा सकता है। एंशिएंट टाइम से ही अगर आप देखिएगा तो हमारे देश में गुरुओं का एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रहा है हमारे दिल में। चाहे आप बात कीजिए चाणक्य की, चाहे आप बात कीजिए गुरु द्रोणाचार्य की, चाहे अगर हम आज के अपने शिक्षकों को देखें, इनका एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। प्राइमरी स्कूल से लेकर सीनियर सेकेंडरी, फिर कॉलेज, फिर उसके बाद के भी जीवन में शिक्षक एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में। किस लिए? ताकि हम अपने लाइफ में एक नए मुकाम तक जा सकें, अपनी सफलता को पा सकें और एक नए शिखर पे जाके बैठ सकें। ठीक है, बहुत ही अच्छी लाइन लिखी गई है यहाँ पे, अंधकार को हटाकर प्रकाश की ओर ले जाने वाले गुरु, जीवन की राह दिखाने वाला गुरु, इंसान को इंसान बनाता है गुरु। बहुत ही बढ़िया, इंसान को इंसान बनाता है गुरु। दोस्तों, आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज 5 सितंबर है, ठीक है, और आज ही के दिन आपका इंडिया में शिक्षक दिवस मनाया जाता है। शिक्षक सिर्फ आपको कई तरीकों में देख सकते हैं, बच्चों को पढ़ाते हुए, फिटनेस ट्रेनर्स या फिर कोचेस, ये सब टीचर्स हैं, ये सब क्या हैं, शिक्षक हैं। जो भी व्यक्ति अगर आपको कुछ शिक्षा दे पा रहा है, जो भी व्यक्ति अगर आपको कुछ सिखा पा रहा है, तो वो आपका टीचर है। जहाँ से मिले यार ज्ञान बटोर लीजिए, बस ज्ञान बटोर लीजिए, ज्ञान ही तो सब चीज़ है जो आपको सफलता दिलाएगी। तो दोस्तों, आखिर हम देखें कि आखिर 5 सितंबर को ही teachers day क्यों मनाया जाता है, तो चलिए देखते हैं। इस दिन भारत के पहले वाइस प्रेसिडेंट और दूसरे प्रेसिडेंट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म हुआ था 5 सितंबर 1888 को। तो हम इसमें ये देखेंगे इस वीडियो में कि आखिर इन्हीं के जन्मदिन पे ऐसा क्यों है कि हम teachers day मनाते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आप समझ जाएंगे। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारतीय शिक्षक और महान फिलोसफर थे। वह 40 सालों तक शिक्षक रहे और फिर उन्होंने पॉलिटिक्स ज्वाइन की। उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में भी प्रोफेसर के तौर पे काम किया। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने भारत को शिक्षा के क्षेत्र में नई ऊंचाइयों पर ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ी और एक इम्पॉर्टेंट भूमिका निभाई। बचपन से किताबों पढ़ने किताबें पढ़ने के शौकीन डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म तमिलनाडु के तिरुतनी गांव में 5 सितंबर 1888 को हुआ था। वह शुरू से ही पढ़ाई में बहुत अच्छे थे और उनका पढ़ाई में बहुत ही मन लगता था। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को अपनी एकेडमिक्स लाइफ में कई बार स्कॉलरशिप से नवाजा गया और इसी वजह से उन्होंने फ़िलासफ़ी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की और उनकी शादी 16 वर्ष की आयु में सेवाकमी कामून नाम की लड़की से करा दी गई थी।
फिर उन्होंने मद्रास प्रेसिडेंसी स्कूल में फ़िलॉसफी पढ़ानी शुरू की, जहाँ से इनका टीचिंग करियर स्टार्ट होता है। उसके बाद वह यूनिवर्सिटी ऑफ मैसूर में भी फ़िलॉसफी पढ़ाने गए। अगर देखिएगा तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन बहुत सारे आर्टिकल्स वगैरह लिखे जाते थे इनके द्वारा, तो इनके आर्टिकल्स ने इंटरनेशनली बहुत ही ज़्यादा पढ़े जाते थे। इन्होंने कई किताबें भी लिखी, उसमें से एक किताब थी आपकी the philosophy of Rabindranath Tagore. देखिए डॉक्टर सर्वपल्ली जो राधाकृष्णन थे ना, ये पूरी दुनिया को ना एक विद्यालय की तरह देखते थे, क्योंकि इनका मानना था कि पढ़ाई वो रास्ता है जिसकी राह पे चलकर इंसान अपने दिमाग का सही प्रयोग कर सकता है। बिना पढ़ाई के मानव अपने दिमाग का सही प्रयोग नहीं कर पाएगा। ठीक है, उन्होंने अपने आर्टिकल्स, जो ये आर्टिकल्स लिखते थे या अपने भाषणों के ज़रिए, जो इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जैसे महान यूनिवर्सिटीज़ में अपने भाषण दिए थे, भारत की फ़िलॉसफी को एक नए मुकाम पे रखने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था। ठीक है, भारत की फ़िलॉसफी को आगे ले जाने में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। 40 साल की शिक्षक करियर के तौर पे अगर देखिएगा इन्होंने तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें बच्चों को सिखाई, फ़िलॉसफी में भारत को कहाँ से कहाँ लेकर गए। उसके बाद 40 सालों के बाद टीचिंग करियर के बाद इन्होंने पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया और वहाँ पे भी जाने के बाद अगर देखिएगा तो इन्होंने इंडियन कल्चर की रक्षा करते हुए कोई कमी नहीं छोड़ी। तो अगर आप देखिएगा तो एक बार क्या हुआ, उन्नीस सौ बासठ में जब ये भारत के प्रेसिडेंट थे तब इनके कुछ दोस्तों और मित्रों ने इनसे पूछा कि हम आपका जन्मदिन मनाना चाहते हैं। ठीक है, तो इन्होंने कहा कि इस दिन सिर्फ मेरा ही जन्मदिन का जश्न मने, ऐसा मत कीजिए, इस दिन सारे टीचर्स का आप जश्न मनाइए जिनका रोल हमारी ज़िंदगी में बहुत है, तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो उसी दिन से देखिएगा तो 5 सितंबर 1962 में भारत में सबसे पहला शिक्षक दिवस मनाया गया था। तो आप अब जान चुके होंगे कि 5 सितंबर को ही हम teachers day क्यों मनाते हैं। तो अगर आप जान चुके हैं तो आपसे एक क्वेश्चन पूछना तो बनता ही है। इंड-, इंडिया में teachers day 5 September को बनता है, तो आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि इंटरनेशनली teachers day हम कब मनाते हैं। इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में दीजिए। देखिए टीचिंग ही वो ज़रिया है ना दोस्तों, मतलब शिक्षक ही हमारे जीवन में एक वो ज़रिया है जो हमें मतलब कहाँ से कहाँ लेके जा सकता है। जीवन में अगर देखिएगा तो आप भगवान से भी बढ़कर आपके दो टीचर्स होते हैं, एक आपके माता पिता, एक आपके गुरु। माता पिता आपको बचपन से कुछ सिखाते हैं, उसके बाद आपको गुरु के पास लेके जाते हैं, गुरु आपको ज्ञान देता है, ज्ञान की वजह से आप नई ऊंचाइयों को छूते हैं, नई ऊंचाइयों पर जाने के बाद अच्छे काम करने के बाद आप भगवान को पाते हैं। तो ये एक सीढ़ी की तरह काम करता है। ठीक है, अगर आप देखिएगा तो आज एक इम्पॉर्टेंट डे भी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट डे, teachers day, जिस दिन क्या होता है हम छात्र टीचर्स को आदर देते हैं। वैसे तो आदर हमेशा देना चाहिए, पर शिक्षक दिवस एक वो दिन है जिस दिन हम सबको याद आ जाता है कि यार टीचर्स का क्या रोल होता है हमारे जीवन में। बिना टीचर्स के हम अपनी लाइफ इमेजिन भी नहीं कर सकते। शिक्षक वो नहीं जो छात्र के दिमाग में तथ्यों को जबरदस्त ठूसे, बल्कि वास्तविक शिक्षक तो वो है जो आने वाले कल की चुनौतियों के लिए उसको तैयार करे। बहुत ही बेहतरीन है यार, बहुत ही बेहतरीन बात कही गई है। शिक्षक सही में वही है जो आने वाली चुनौतियों के लिए हमें तैयार करे। ठीक है, जीवन में अगर आप देखिएगा, आपने कई महान पुरुषों के बारे में बात की आ, सुनी होगी, बातें सुनी होंगी, उनकी जीवनी पढ़ी होगी। Doctor A P J Abdul Kalam sir हो गए, और भी कई जने हो गए, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हो गए, बहुत सारे हैं, बहुत सारे, गिनवाने बैठ जाओ तो बहुत वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इन सब की जीवन में अगर आप देखिएगा तो शिक्षक का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। ठीक है, आज अगर आप देखिएगा तो एक और आपका इंपॉर्टेंट दिवस है, international charity day. International charity day भी आपका 5 September को ही मनाया जाता है। ठीक है, देखिए दोस्तों, अमीर वो नहीं है जो महीने के 1 लाख रुपए कमाता है, अमीर तो वो है यार जिसके पास अगर हज़ार रुपये भी है ना, अगर उसमें से वो 5% भी निकाल के अगर चैरिटी दे दें तो रियल मायने में तो अमीर वही है। ठीक है, तो आप भी, आप लोग भी चैरिटी दिया करिए। ज़रूरी नहीं है कि 100% दे दिए, 50% दीजिए, यार 5-6% भी बहुत होते हैं। अगर चैरिटी दीजिएगा, किसी की मदद कीजिएगा तो अच्छा लगेगा। ठीक है, तो आप अब जान चुके होंगे कि आखिर teachers day 5 September को ही क्यों मनाया जाता है। तो आप सभी को teachers day की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy teachers day, एंजॉय कीजिए, टीचर्स का रिस्पेक्ट कीजिए, उनकी लाइफ में कुछ, उन हमारी लाइफ में उनका क्या रोल है उनको फील कराइए। ठीक है, जो भी कुछ सिखाए टीचर तो अच्छे से सीखिए। देखिए सही बात कही गई है, ज्ञान अगर आपको जहाँ से भी मिले ना तो फटाफट ले लीजिए, समय नहीं मिलेगा फिर, अगर वो समय चला गया ना तो बहुत पछताइएगा। फटाफट अगर आपको जहाँ से ज्ञान मिल रहा है ले लीजिए, तुरंत ले लीजिए, छोड़िए मत। ठीक है, और दोस्तों अंत में एक बात कहना चाहूँगा, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है, पढ़ाना अच्छा लगता है, टॉपिक्स आपको समझ में आते हैं, एन सी आर टीज़ पढ़ा तो World Geography चल रही है, तो प्लीज़ आप Knowledge Castle को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन दबाइएगा। Thank you so much कि मैं आपको समझा पाया कि आज teachers day kyu manaya जाता है। Thank you so much for watching this video. Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट करके बताइएगा कि आप अपने आपके फेवरेट टीचर क्या थे, आपकी क्या भावना है टीचर्स के लिए। ठीक है, तो गॉड ब्लेस यू ऑल। Jai Hind.